हेलो बच्चा पार्टी, तो क्या हाल है आप लोगों के? मौज मस्ती चल रही है कि नहीं, सबसे पहले मुझे ये बता दो। और आज हम इसी मौज मस्ती को खूब मस्ती के साथ कंटिन्यू करते हुए पढ़ने वाले हैं एक जबरदस्त न्यू चैप्टर जिसका नाम है water, यानी कि पानी। बहुत ईजी, बहुत लल्लू चैप्टर है। ऑलरेडी आपके लिए मैंने स्पेशल पीडीएफ बना दी है जहां सब कुछ इंपॉर्टेंट हाईलाइटेड है, तो आप लोगों के लिए तो टेंशन लेने की बात ही नहीं है। ठीक है, चलो शुरू करते हैं। स्टार्टिंग विद भैया के चैप्टर, पता है आपको water होता क्या है, तो शुरुआत water की हमेशा होती है water साइकिल से। The sun heats, the sun's heat causes evaporation of water into vapor. When the water vapor cools down, it condenses and form cloud. और वहां से फिर वो जमीन पे गिरती है in the form of rain. क्या कह रहे हैं कि जब सन की हीट से water इवेपोरेट हो जाता है तो क्या होता है, वो वेपर बन जाता है। अब ये जो वेपर है जब ये ठंडी होती है तो ये क्लाउड बन जाती है, और ये क्लाउड जब क्या होता है, ये ज़मीन पे गिर जाती है in the form of rain, snow या स्लीट। तो आप देख रहे हो कि हो क्या रहा है, एक प्रोसेस है पूरा जिसमें water जो है लगातार अपनी स्टेट को चेंज कर रहा है। ये पूरा एक सर्कुलेशन है और इस सर्कुलेशन को क्या कहते हैं, water साइकिल। अब आपको ये डेफिनेशन याद रखनी है। हमारा जो अर्थ है वो एक टेरेरियम की तरह है। टेरेरियम क्या होता है, ये एक ऐसा आर्टिफिशियल एनक्लोजर है जहां पे आप प्लांट्स वगैरह लगाते हो। जैसे आप ये देख सकते हो यहाँ पे क्या है, एक डब्बे के अंदर प्लांट लगा दिए ग्लास के, और ये अब ऑटोमेटिक सर्वाइव करेगा। सेम हमारा अर्थ भी है, इसके अंदर क्या है, जो पानी सालों पहले एग्जिस्ट करता था ना, आप सोचो आज भी वही एग्जिस्ट करता है। मतलब समझ लो, ये बात समझने की है कि एक्चुअल नया पानी आता ही नहीं है। हमारे पूरे अर्थ पे जो पानी सालों अरबों सालों पहले था, आज भी वही पानी है, वो बस फॉर्म चेंज करके कभी कहीं से कहीं जा रहा है। तो हो सकता है जो पानी आज के टाइम पे कोई किसान यूज कर रहा है हरियाणा में अपने खेत को इरिगेट करने के लिए, हो सकता है किसी समय पे वही पानी अमेज़न रिवर में जो साउथ अफ्रीका में है, अफ्रीका में, वो वहां बहता हो। सोचो कितनी गजब की चीज़ है। अब बात करते हैं जो मेजर सोर्सेज हैं फ्रेश water के, वो कौन कौन से, रिवर है, पॉन्ड है, स्प्रिंग है और ग्लेशियर है। हमको पता ही है। एक बार ये water साइकिल अच्छे से देख लो, इसका डायग्राम आ सकता है। क्या होता है, सबसे पहले इवेपोरेशन होता है, पानी ऊपर जाता है, वहां पे कंडेंसेशन होता है। ठीक है, कंडेंसेशन से क्या होता है, ये पूरा क्लाउड बन जाता है। अब क्लाउड बनने के बाद प्रेसिपिटेशन होता है, तो ये वापस से नीचे आ जाता है। तो देखो इवेपोरेशन में क्या हो रहा है, लिक्विड से गैस। अब प्रेसिपिटेशन में क्या हो रहा है, यहाँ पे क्या है, गैस है सीधे, और गैस से सीधे लिक्विड बन जा रहा है ये। और middle process is condensation, very simple. चलो अब ये आप देख सकते हो ये क्या है, यहाँ पे मेजर जितने भी सीज, लेक और रिवर हैं। तो भाई Geography है, यहाँ पे आपको थोड़ा पता होना चाहिए कि देखो एक बार ओशन देख लो सारे, कितने ओशन है। सबसे पहले इधर आता है पैसिफिक ओशन, जो पूरे अमेरिका के लेफ्ट साइड में है, थ्रू आउट, बहुत बड़ा, वर्ल्ड का सबसे बड़ा ओशन है। फिर बात करेंगे नॉर्थ अटलांटिक ओशन है ना, और साउथ अटलांटिक ओशन, ये कहाँ पे पड़ता है, अफ्रीका और अमेरिका के बीच में ऊपर नीचे पड़ता है। ये पूरा साउथ अटलांटिक और ये नॉर्थ वाला। फिर आता है भाई हमारे भारत देश का इंडियन ओशन, जो कि इंडिया से जस्ट नीचे पड़ता है, ठीक है। और बस उसके दूसरी तरफ पैसिफिक ओशन है जो यहाँ से जुड़ा हुआ है, तो क्योंकि अर्थ गोल है।
अब बात करेंगे हम जो मेजर ओशंस है ना, उन सब में क्या दिक्कत है, वो सॉल्टी water है, उनके अंदर सॉल्ट बहुत सारे डिजॉल्व्ड है, जिसमें सबसे ज़्यादा आता है कॉमन सॉल्ट यानी कि सोडियम क्लोराइड, जो कि हम खाते भी हैं। नेक्स्ट बात करेंगे भैया सैलिनिटी की। पहले सैलिनिटी क्या होता है? Salinity is the amount of salt जो कि किसमें, हर हजार ग्राम water में जितना सॉल्ट प्रेजेंट है, इसको कहते हैं सैलिनिटी। तो एवरेज सैलिनिटी की बात करें तो वो होती है thirty five P P M, parts per thousand, ठीक है। तो आपको ये याद रखनी है पीपीएम के फॉर्म में। अभी डीप में नहीं जाना इसके, बड़ी क्लासेस में हम जाएंगे इलेवेंथ में। अब बात करेंगे डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ water बॉडीज की। तो भाई कहने को तो बहुत पानी है, अर्थ सिक्सटी परसेंट पानी से भरा पड़ा है, थ्री फोर्थ पानी पानी है, बट क्या हमारे पास इतना अवेलेबल है? पर हम रोते क्यों रहते हैं कि पानी खत्म हो रहा है? तो अब समझो, नाइन्टी सेवन परसेंट पानी अर्थ का सेलीन water है, मतलब उसमें नमक है, वो पीने लायक नहीं है। तो बचा क्या? ये ग्रा-, ground water, fresh water lake, या फिर एटमॉस्फेयर में जो रिवर वगैरह है, आइस कैप है, बस इनसे। तो कितने परसेंट बचा? सोचो, गैस, इसको पूरे को टोटल करो, मुश्किल से तीन परसेंट भी नहीं है, टू पॉइंट सेवन परसेंट पानी है बस पीने लायक। इसीलिए आप समझ में आ रहा है कि क्यों पानी हमें बचाना चाहिए, क्यों हम फालतू पानी वेस्ट नहीं करना चाहिए। देखो सारे इंपॉर्टेंट दिख रहे हैं कि पानी की दिक्कतें कैसे होती हैं। अब बात करते हैं अगली इंपॉर्टेंट चीज़ की कि भैया open circul-, ocean circulation. Ocean में पानी का सर्कुलेशन होता है। कभी भी आप देखो ओशन कभी शांत नहीं रहते, पर नदियां शांत रहती हैं। तो ये सब क्या सिस्टम है? तो मूवमेंट जो भी होता है ओशन में पानी का, उसको हम ब्रॉडली तीन कैटेगरीज में डिवाइड कर सकते हैं। एक तो वेव हो गया, दूसरा टाइड्स हो गया और तीसरे करंट्स हो गए। चलो अब इनको पढ़ते हैं। याद रखना बाईस किसको, बाईस मार्च को हम वर्ल्ड water डे मनाते हैं, जिस दिन हम कोशिश करते हैं पानी को बहुत ज़्यादा सेव कर सकें और पूरी दुनिया में ये मैसेज फैला सकें। स्टार्टिंग में पहली चीज़ वेव। अब भैया देखो, जब भी पानी सरफेस से ऊपर या नीचे ऑल्टरनेटिवली होता है तो उसे क्या कहते हैं? वेव। जो आपको दिख रही है ना, जैसे ये देखो वेव आ रही है, ये वेव आती है। अब इसका आप डायग्राम भी ऐसे थोड़ा सा दिमाग में रखना कि कैसे होता है। ओके, अब मैं बनाने, बनाने जा रहा हूँ ये, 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 समझ गए ना वेव, इसे कहते हैं वेव। अब वेव के रीजन क्या है? तो जब विंड्स जो है वो स्क्रेप करते हुए ओशन को काटते हुए जाती हैं तब बनती है विंड, तब बनती क्या, वेव बनती है इस तरीके से, क्योंकि यहाँ पे विंड घुसी, हवा घुसी, जिसकी वजह से यहाँ गैप हो गया और पानी ऊपर उठ गया। तो ये पूरा सिस्टम है। अब क्या हुआ, कभी तूफान के टाइम पे हवा बहुत तेज बहने लगी तो क्या होगा, बहुत ज़्यादा ह्यूज वेव आ जाएगी, जिससे क्या होगा, ट्रिमेंडस डिस्ट्रक्शन होगा। और ऐसी वेव को जो कि जिसका रीज़न क्या हो सकता है, अर्थक्वेक हो सकता है, वोल्केनिक इरप्शन हो सकता है, या अंडर water लैंडस्लाइड हो गई। तो जब इतना बड़ा, इतनी ज़्यादा बड़ी वेव आएगी तो उसे कहा जाता है सुनामी। और ये सुनामी पंद्रह मीटर हाई इसकी वो है, और आज तक ये एवरेज हाइट है पंद्रह मीटर ऊंची। और सोचो आज तक की जो सबसे बड़ी सुनामी है वो है एक सौ पचास मीटर हाई, इसकी स्पीड सात सौ किलोमीटर पर घंटा हो सकती है। आप सोचो एक बहुत सुपर फास्ट ट्रेन भी दो सौ किलोमीटर से ज़्यादा की स्पीड पे नहीं चलती, तो आप सोचो एक ट्रेन से भी कितनी ज़्यादा तेज़ ये डिस्ट्रक्शन करते हुए जाएगी। दो हज़ार चौदह में सुनामी आई थी जिसने इंडिया में तमिलनाडु पूरे रीजन में बिल्कुल डुबा दिया था। इंदिरा पॉइंट जो कि अंडमान और निकोबार आइलैंड में वो पूरा का पूरा ज़मीन के नीचे, पानी के नीचे चला गया था। ये पूरा आप पढ़ सकते हो अगर आप पढ़ना चाहो तो कि कैसे तमिलनाडु में सुनामी आई थी बहुत भयंकर 2004 में। अब बात करते हैं हमारी अगली चीज़ की, दैट इज़ क्या, टाइड्स। तो अब ये टाइड्स क्या होते हैं? हाँ जी, तो अब टाइड्स की बात करें, the rhythmic rise and fall of ocean water twice in a day is called tide. Tide क्या होता है? रिदम के साथ आपने पानी हमेशा देखा होगा, पानी हमेशा ऐसे ऊपर नीचे ऊपर नीचे होता रहता है, बट कभी कभी ये टाइड, ये पानी सी कोस्ट पे बहुत ऊपर आ जाता है, बहुत ऊंचा, और कभी कभी बहुत नीचे रह जाता है। अब इसको अच्छे से समझने की कोशिश करते हैं कि ये कैसे होता है। देखो, सपोज करके चलते हैं कि ये बीच था ऐसे, ठीक है, और इधर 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 ये सब क्या है, ये पानी है, पानी सी बीच पे जुड़ा हुआ है। अब ये आपको क्या है, सोचो ये पानी बढ़ता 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 दिन के कुछ टाइम पे यहाँ तक आता है। इस पॉइंट को कहते हैं हम हाई टाइड, मतलब टाइड आज हाई है। और ये पानी कभी-कभी यहाँ तक भी रह जा रहा है दिन के एक टाइम पे, इसे कहा जाता है लो टाइड। समझ रहे हो? तो ये हाई और लो टाइड होते हैं और इन्हें कहते हैं टाइड्स। अब इनका साइंटिफिक रीजन क्या है, जरा उसको समझने की अपन कोशिश करेंगे कि ये टाइड्स आती क्यों है। अब ये पूरा पैराग्राफ ही बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो बहुत ध्यान से सुनना। The strong gravitational pull exerted by the sun and the moon on the earth surface causes tide. तो होता क्या है, ये सन है और ये मून भी है, ये इन दोनों की अपनी अपनी ग्रेविटी है, ये दोनों अपनी अपनी ग्रेविटी एक्सर्ट करते हैं अर्थ पे, जिसकी वजह से ये जो पानी है ये कभी-कभी हाई टाइड पे जाता है, मतलब बहुत ऊपर तक चला जाता है, कभी-कभी नहीं जाता है, ठीक है। अब ये क्यों होता है आप समझते हैं। जिस दिन फुल मून होता है, फुल मून मतलब ये देखो पूरा हमें मून दिखेगा। फुल मून तभी होता है जब अर्थ, सन और मून तीनों स्ट्रेट लाइन में होते हैं, जिसको ये केस हो गया या ये केस हो गया, है ना। इन दोनों ही केसेस में टाइड्स अपने हाईएस्ट पे होती हैं और इन्हें कहा जाता है स्प्रिंग टाइड्स। कौन सी tide? Spring tide. Awesome. But जब सन हमेशा क्वार्टर पोजीशन में होता है, मतलब सामने नहीं, या तो ऊपर या नीचे, ठीक है, तो आप देखोगे कि इधर से सन एग्जर्ट कर रहा है, इधर से मून एग्जर्ट कर रहा है, तो जो रिजल्टेंट है इन दोनों का वो पानी कुछ इस डायरेक्शन में जाता है, तो पानी सही से ऊपर उठ ही नहीं पाता, तो तब बनती है आपकी नीप टाइड, जिन्हें हम कहते हैं लो टाइड्स भी कहते हैं। यहाँ पे पानी काफ़ी नीचे रहता है, इन्हें कहते हैं लो टाइड। समझ में आया? तो सारा गेम ग्रेविटी का है, किसकी? सन की और मून की। जो हाई टाइड होती है वो हेल्प करती है navigation. They raise the water level close to the shore, this help to ships to arrive at the harbour more easily. अब सिंपल सी बात है, पानी जब हाई टाइड में होता है तो शिप्स के लिए आसान होता है ट्रैवल करना, पानी ऊंचा होता है, शिप्स आसानी से बीच तक पहुंच जाता है। वहीं पे जब वो लो टाइड में होता है तो दिक्कत ज़्यादा होती है। अब फिशेज, फिशिंग के लिए भी आसानी होती है क्योंकि ज़्यादा फिश सी के पास, सी के मतलब किनारे पे पास ज़्यादा आ जाती हैं, तो फिशिंग करना भी आसान रहता है, तो बहुत सारी फिश मिल जाती है। इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करना भी आसान रहता है जब हाई टाइड होती है। क्यों? सिंपल सी बात है, क्योंकि उस समय पानी ज़्यादा स्पीड से होगा।
अब बात करते हैं इस, इस चैप्टर के last but not the least topic की, क्या? ओशन करंट्स। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सिंपल सी बात कहूँ तो ओशन करंट क्या होते हैं, ये वो स्ट्रीम ऑफ water है, यानी कि चलता हुआ पानी ये वो है जो कि थ्रू आउट पूरे साल एक कांस्टेंट डायरेक्शन में फ्लो करता है। क्या बोला मैंने? पूरे साल एक कांस्टेंट डायरेक्शन में फ्लो करेगा। जैसे पिछले एयर वाले चैप्टर में हमने पढ़ा था कि कुछ विंड्स होती हैं जैसे ईस्टर्लीज, वेस्टर्लीज, जो कि पूरे साल एक थ्रू आउट डेफिनेट डायरेक्शन में फ्लो करती हैं। सिमिलरली ये ओशन करंट्स का सीन है। ये या तो ये वार्म करंट होते हैं या ये कोल्ड, यानी कि इनके अंदर का पानी या तो गर्म होगा या कोल्ड होगा। अब जनरली जो वार्म करंट होता है ना, ओशन करंट, वो कहाँ होता है? वो इक्वेटर के पास वाले उसमें होता है और इक्वेटर से जाता है पोल्स की तरफ। और जो कोल्ड करंट होता है वो जनरली पोल से जाता है किधर? ट्रॉपिकल, यानी कि नीचे की साइड, इक्वेटर की साइड। अब एक नाम है द लेब्राडोर ओशन करंट, ये कुत्ते का नाम नहीं है, ये ओशन करंट का नाम है। ये क्या है? एक कोल्ड ओशन करंट है। और वहीं पे गल्फ स्ट्रीम ये नाम है जो कि एक वार्म करंट है। अब ये जो ओशन करंट है ये इन्फ्लुएंस करते हैं टेम्परेचर कंडीशंस को उस जगह के, इनकी वजह से टेम्परेचर उस जगह का भी चेंज होता है। वार्म करंट से वार्म टेम्परेचर आता है और कोल्ड करंट से कोल्ड टेम्परेचर आता है। अब यहाँ हम ध्यान से देखते हैं, आपको देखो कितने सारे दिखते हैं। ये लेब्राडोर करंट है, ये दिख रहा है आपको कि ये कोल्ड करंट है। क्यों? क्योंकि ये ऊपर की साइड से नीचे इक्वेटर की साइड जा रहा है। वहीं पे जो नीचे से ऊपर जाएंगे, इक्वेटर से ऊपर की साइड, वो सारे वार्म करंट होंगे। कोल्ड करंट आपको दिख रहे हैं यहाँ नीचे नीचे कितने सारे चलते हैं, वेस्ट विंड ड्रिफ्ट, और उसके बाद ये सब कोल्ड हैं। कोल्ड कौन सा है और कौन सा है? कैलिफोर्निया कोल्ड। ये सारे करंट्स हैं जो कहाँ पे हैं? कोल्ड हैं, और बाकी रेड वाले सारे वार्म हैं। बहुत शानदार। तो सीज अराउंड जापान और eastern coast of North America इसके एग्जाम्पल हैं। The areas where a warm and cold current meet also experience foggy weather. और जहाँ पे वार्म करंट और कोल्ड करंट मिलते हैं वहाँ पे बहुत फॉग हो जाता है, क्योंकि सिंपल सी बात है, कभी भी आप देखो जब आप गर्म पानी में ठंडा पानी मिक्स करोगे तो धुआं उठेगा, है ना, तो वो फॉग बन जाता है। और इसी के साथ चैप्टर होता है समाप्त। आ गई एक्सरसाइज जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में कवर कर रहे होंगे, तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। यहाँ पे आपको ऐसी मस्त वीडियो मिलती रहती है। चलो ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, take care and मौज मस्ती करते रहिए। Bye bye.